नमस्कार साथियों, मैं आशीष कुमार आपके बीच Bihar state power holding corporation limited के ट्रेड इलेक्ट्रीशियन थ्योरी के इलेक्ट्रीशियन ब्रांच से हमारे जो छात्र हैं आईटीआई के, उनके लिए जो 2018 का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है वो डिस्कशन के लिए आपके बीच उपस्थित हुआ हूं। ठीक है, हम देखते हैं आज हम लोग डिस्कस करेंगे 4 नवंबर 2018 में जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन आपकी Bihar state power holding corporation में हुई थी, उसके चार पदों के लिए एग्जाम हुई थी और वो एग्जामिनेशन थे एसबीओ के लिए, स्विच बोर्ड ऑपरेटर के लिए, जूनियर लाइनमैन के लिए, असिस्टेंट ऑपरेटर के लिए और टेक्नीशियन ग्रेड फोर के लिए। तो इसमें जो प्रश्न पूछे गए थे आज हम उसे डिस्कस करेंगे साथियों। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं Bihar state power holding corporation का ट्रेड का टेंडर भी आउट हो चुका है और जैसी संभावना स्थितियों को देखकर लगती है कि वैकेंसी भी बहुत जल्द आ जाएगी और समय बहुत कम मिलता है, इसलिए मैं आपको Bihar state power holding corporation के जो प्रीवियस ईयर के प्रश्न हैं, ये श्रृंखला मैंने पहले भी शुरू की थी, लेकिन हम चाहते हैं कि सभी प्रश्नों को हम आपके बीच धीरे-धीरे करके डिस्कस करते चलेंगे। तो आइए हमारा सबसे पहला प्रश्न देखते हैं, एक ऑटो ट्रांसफार्मर में क्या होता है। क्वेश्चन है, an auto transformer has four winding, one winding, three winding, two winding. ठीक है साथियों, सबसे पहले जरा ध्यान दीजिए, ऑटो ट्रांसफार्मर निश्चित रूप से ये सामान्य ट्रांसफार्मर ही होता है। जो वर्किंग प्रिंसिपल हमारे ट्रांसफार्मर की होती है वही इसकी भी होती है। आपका ट्रांसफार्मर किस प्रिंसिपल पे काम करता है? ट्रांसफार्मर काम करता है म्यूचुअल इंडक्शन पर, अन्योन्य प्रेरण पर। किस पे काम करता है साथियों? अन्योन्य प्रेरण। इसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं? Mutual, mutual induction, mutual induction कहते हैं, उस पर काम करता है। यानी आप सप्लाई प्राइमरी को देते हैं लेकिन वोल्टेज कहां से मिलता है? सेकेंडरी से मिलता है। जिस वाइंडिंग में हम सप्लाई देते हैं ना साहब, उसको क्या कहते हैं? प्राइमरी वाइंडिंग कहते हैं। जिस वाइंडिंग से हमारा लोड कनेक्टेड होता है, जहां से आउटपुट लेते हैं, उसे क्या कहते हैं? सेकेंडरी वाइंडिंग कहते हैं। ठीक है, जीवन भर याद रखना, जहां पे सप्लाई दिया वो प्राइमरी वाइंडिंग, जिधर से लोड को कनेक्ट किया वो सेकेंडरी वाइंडिंग। और सदैव याद रखिए कि हमारी जो ट्रांसफार्मर है साथियों, उसकी प्राइमरी और सेकेंडरी का तो कंसेप्ट क्लियर हो गया, लेकिन हाई वोल्टेज वाइंडिंग प्राइमरी भी हो सकती है और लो वोल्टेज वाइंडिंग सेकेंडरी भी हो सकती है। हाई लो आपकी प्राइमरी भी हो सकती है और लो आपकी सेकेंडरी भी हो सकती है, यानी कोई भी वाइंडिंग लो और हाई हो सकती है। जो भी वाइंडिंग लो वाइंडिंग होगी, लो वोल्टेज वाइंडिंग होगी, स्पष्ट है उसमें टर्नों की संख्या कम होगी, और टर्न की संख्या जब कम होती है तो वोल्टेज भी कम होता है, और टर्न की संख्या अधिक होती है वोल्टेज भी अधिक होता है। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, ये हमने किया, इसमें एक दो तीन चार पांच टर्न है, ठीक, और दूसरा हमने यहां किया, इसमें आपको एक और दो, दो ही टर्न है, तो ये वाली वाइंडिंग आपकी हाई वोल्टेज वाइंडिंग कही जाएगी और ये आपकी लो वोल्टेज वाइंडिंग कही जाएगी। ठीक है, तो आप हमेशा याद रखिएगा, वोल्टेज का मान निर्भर करता है टर्नों की संख्या पर, फेरों की संख्या पर। जिसमें फेरे ज्यादा होंगे वोल्टेज अधिक होगा, जिसमें फेरे कम होंगे वोल्टेज कम होगा। अधिक वोल्टेज वाले को हाई वोल्टेज वाइंडिंग कहेंगे, कम वोल्टेज वाले को लो वोल्टेज वाइंडिंग कहेंगे। कंसेप्ट क्लियर साथियों? हमारी जो ऑटो ट्रांसफार्मर होती है, यहां पर तस्वीर दिखाई गई है, आप देख लीजिए सिंगल आपकी वाइंडिंग है, ये V1 आपकी सप्लाई है, ये V1 आपकी क्या है, सप्लाई है। और फिर उधर यदि हम देखें तो इसी V1 में ये V1 supply और यहां पर आपकी आउटपुट क्या मिल गई, V2 मिल गई। वाइंडिंग देखिए कितना है साहब, सिंगल वाइंडिंग है। इस वाइंडिंग को पूरा पूरा हमने क्या माना है, प्राइमरी माना है N1। इधर से हमने टोटल को N1 माना है और यहां से टैपिंग करके इतने हिस्से को N2 माना है। तो आप स्वाभाविक रूप से देख रहे हैं कि प्राइमरी में टर्न की संख्या ज्यादा, सेकेंडरी में टर्न की संख्या कम, तो स्पष्ट है कि आपका V1 अधिक होगा और V2 कम होगा। साहब सदैव याद रखना, ऐसे ट्रांसफार्मर जिसमें इनपुट वोल्टेज ज्यादा होता है, आउटपुट में वोल्टेज कम मिलती है, उसे स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर कहते हैं। क्या कहते हैं साथियों? स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर कहते हैं। तो यह जो ट्रांसफार्मर है वो कैसा ट्रांसफार्मर है? स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। ठीक है, अगर यही पलट जाए तो अगर इधर से आपकी V2 हो जाए, ये छोटी वाली सेक्शन कम वाइंडिंग का टर्न, ये आपकी V1 मान लिया जाए और इधर आपका V2 मिले तो क्या हो जाएगा, स्टेप अप। आप सदैव याद रखिए, बहुत आसानी से हम स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर को स्टेप अप बनाते हैं, स्टेप अप को हम बहुत आसानी से स्टेप डाउन बना सकते हैं। तो ये इंटर कन्वर्टिबल होता है। जैसे कि मोटर को आसानी से जनरेटर के रूप में यूज किया जा सकता है, जनरेटर को भी मोटर के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। लिटिल बिट चेंजिंग जो है यहां पर की जाती है साथियों। अब एक बात तो स्पष्ट हो गई कि हमारे इस ट्रांसफार्मर में कितनी वाइंडिंग होगी, सिंगल वाइंडिंग होगी। सिंगल वाइंडिंग होने से फायदा क्या होता है, आपकी कॉपर कम खपत होती है, लॉसेस भी आपके क्या होते हैं, कम होते हैं। लेकिन ध्यान रखिए एक दिक्कत और भी होती है, क्या, इसकी जो वाइंडिंग है, एक तो नंबर ऑफ टर्न्स कम है तो प्रतिरोध भी कम हो गया, रेसिस्टेंस भी क्या हो गया आपकी, वह भी लेस हो गई, कम हो गई। तो कम रेसिस्टेंस होने से क्या दिक्कत आती है यहां पर कि हमारी यह ट्रांसफार्मर इंडक्टिवली भी आपकी सप्लाई को क्या करती है, वोल्टेज को ट्रांसफर करती है, बढ़ाती है, घटाती है, एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन का काम करती है, प्लस ये इलेक्ट्रिकली भी, दैट मींस ये दो तरह से काम करती है, इंडक्टिवली भी कंडक्ट होती है और कंडक्टिवली भी कंडक्ट होती है, क्योंकि इसमें सीधा संपर्क होता है। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए ऑटो ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग में क्या इलेक्ट्रिकल संपर्क होता है प्राइमरी और सेकेंडरी में, स्पष्ट कहेंगे कि यस, इसके प्राइमरी और सेकेंडरी में निश्चित रूप से क्या होता है साथियों, इलेक्ट्रिकल कनेक्शन होता है, वैद्युतिक संपर्क होता है।
और यहां पर पावर भी मैग्नेटिकली भी ट्रांसफर होती है और वैद्युतिक रूप से भी ट्रांसफर होती है। इसका कार्य सिद्धांत निश्चित रूप से किस पर आधारित होता है? स्वप्रेरण पर आधारित होता है, सेल्फ इंडक्शन पर आधारित होता है। ठीक है, अब यहां पर ध्यान दीजिए कि ये जो ट्रांसफार्मर आपको यहां दिख रहा है ये हमारा ऑटो ट्रांसफार्मर है। यहां से प्लग इन किया, हमने सप्लाई रिसीव करी, ये वाले नोड पर जिस भी इंस्ट्रूमेंट को कनेक्ट करना है उसको सप्लाई दिया। ये जो आपकी कनेक्टिंग नोब है ये आपकी रोटेट होती है। इस रोटेटिंग नोब को घुमा करके, इसको घुमा करके हम क्या करते हैं साथियों, बहुत आसानी से यहां वोल्टेज का लेवल लिखा हुआ है, आपको जितने वोल्टेज की रिक्वायरमेंट है उतने वोल्टेज को आप इससे प्राप्त कर लेते हैं। इसे वैरियक के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि यह वोल्टेज के मैग्नीट्यूड को वेरी करता है, चेंज करता है, जरूरत के हिसाब से उसको कम ज्यादा करने में कैपेबल होता है। तो ये है आपका साथियों ऑटो ट्रांसफार्मर। तो इसका सही उत्तर होगा ऑटो ट्रांसफार्मर में एक ही वाइंडिंग का प्रयोग होता है, वही वाइंडिंग प्राइमरी और सेकेंडरी के रूप में प्रयोग में ली जाती है। यहां पर कॉपर की कम मात्रा इस्तेमाल में ली जाती है, यानी आपकी कॉपर की कॉस्ट दो वाइंडिंग ट्रांसफार्मर से कम होती है। ठीक है, आइए हम देखते हैं अगला प्रश्न हमारा क्या है। हमारा अगला प्रश्न भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। एक ट्रांसफार्मर में ऊर्जा प्राइमरी से सेकेंडरी वाइंडिंग में किस माध्यम से जाती है? सदैव याद रखिए, ट्रांसफार्मर क्या काम करता है, वोल्टेज को बढ़ाता भी है और घटाता भी है। जब बढ़ाएगा तो उसको स्टेप अप कहेंगे, स्टेप अप ट्रांसफार्मर कहेंगे। जब घटाएगा तो उसको क्या कहेंगे, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर कहेंगे। ठीक है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर में हमारी V1 कम होगी और V2 अधिक होगी, स्टेप डाउन में V1 अधिक होगी और V2 कम होगी। अब स्पष्ट हो गया कि V1 आपका कम तो N1 आपका कम और N2 आपकी अधिक, V1 आपका अधिक तो स्पष्ट हो गया N1 आपका अधिक और N2 आपकी कम, है ना साथियों। अब यहां से समझिए कहा क्या गया है कि एनर्जी को ट्रांसफर करना, that means स्पष्ट समझिए आप कि ट्रांसफार्मर आसानी से वोल्टेज को बढ़ाता घटाता है, ट्रांसफार्मर आसानी से करंट को बढ़ाता घटाता है, ठीक है, लेकिन एनर्जी को भी आसानी से ट्रांसफर करता है। एक बात सदैव याद रखिए, यह सिर्फ एसी पे काम करता है, डीसी पे यह नहीं काम करता है। डीसी पे जब आप इसको संचालित करते हैं तो इसकी प्राइमरी वाइंडिंग जलकर राख हो जाएगी साथियों। जो मुख्य बात मैं आपके बीच रखना चाहता हूं वो ये रखना चाहता हूं कि हमारी प्राइमरी से सेकेंडरी की तरफ जो ट्रांसफर ऑफ एनर्जी होती है वह वोल्टेज या करंट के रूप में होती है, पावर कभी भी ट्रांसफर नहीं होती है। प्राइमरी का power V one I one must be equal to क्या हो जाएगा, सेकेंडरी का पावर V2 I2, यानी आपकी केवीए रेटिंग जो है साहब, केवीए पहले सेक्शन का और केवीए आपके दूसरे सेक्शन का, यानी प्राइमरी का केवीए और सेकेंडरी का केवीए दोनों आपस में एक दूसरे के इक्वल होता है। ठीक है, अब यहाँ पर कहा गया कि सेकेंडरी में किस माध्यम से अंतरित होती है। सदैव याद रखिएगा कौन सा ऐसा माध्यम है, ये प्राइमरी वाइंडिंग ये सेकेंडरी वाइंडिंग, दोनों को जोड़ कौन रहा है। इस टू वाइंडिंग ट्रांसफार्मर में आप क्या देख रहे हैं, प्राइमरी अलग है, सेकेंडरी अलग है। क्या ये प्राइमरी और सेकेंडरी का आपस में कोई संबंध है? इलेक्ट्रिकल संबंध बिल्कुल नहीं है। अगर दो वाइंडिंग की ट्रांसफार्मर है, वहाँ प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग का प्रयोग आप कर रहे हैं, तो आप आश्वस्त हो जाइए कि हमारे प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच का प्रतिरोध कितना होगा, अनंत होगा, इनफाइनाइट होगा। ये दोनों इलेक्ट्रिकली नहीं जुड़ी होगी। There is no any electrical connection between these two winding in two winding transformer. These two windings are directly connected with, coupled with and joined with magnetic system and magnetic flux. ठीक है, मैग्नेटिक सर्किट के माध्यम से, चुंबकीय परिपथ के माध्यम से यह आपस में जुड़ी है। और ये जो फ्लक्स आपकी इस कोर के माध्यम से जा रही है, उस फ्लक्स फाई ने ही इस दोनों को आपस में कपल किया है, जिसके माध्यम से प्राइमरी में आप सप्लाई देते हैं और सेकेंडरी में आपको वोल्टेज आउटपुट में प्राप्त होता है। साथियों आप श्योर हो जाइए, जिस लिम्ब पर वाइंडिंग लपेटी जाती है वो आपकी वर्टिकल हिस्सा होती है, यानी कि आपके ट्रांसफार्मर का वर्टिकल सेक्शन, ऊर्ध्वाधर हिस्सा जिसमें हम वाइंडिंग को लपेटते हैं उसे लिम्ब कहते हैं। यानी ये क्या कहलाएगा साथियों, ये आपकी लिम्ब कहलाएगी। ठीक है, आप देखिए इसमें टर्न ज्यादा है ना और इसमें टर्न कम है, ये कैसा ट्रांसफार्मर हो जाएगा, ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर हो जाएगा। कैसा ट्रांसफार्मर हो जाएगा साथियों, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर हो जाएगा। ठीक है, तो ये सारी बातों को समझने के बाद आप समझ लीजिए कि हमारी सही उत्तर क्या होगी, चुंबकीय फ्लक्स के माध्यम से। सदैव याद रखिएगा ट्रांसफार्मर में फ्रीक्वेंसी क्या होती है, हमेशा कांस्टेंट रहती है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। उसके बाद आप क्या जानते हैं, ट्रांसफार्मर में कोई भी रोटेटिंग पार्ट नहीं होता, कोई भी घूमने वाला हिस्सा नहीं होता, और यदि घूमने वाला हिस्सा नहीं होता तो फ्रिक्शन नहीं होती, घर्षण नहीं होती, और जब घर्षण नहीं होती तो क्या फायदा होता है, आपके घर्षण के कारण होने वाली लॉसेस नहीं होती, हीट लॉस कम हो जाती है, जिसका बेनिफिट क्या मिलता है, हमारी ट्रांसफार्मर की इफिशियंसी बढ़ जाती है। तो ऑलमोस्ट जो हमारी इफिशियंसी है ट्रांसफार्मर की लगभग कहां से कहां होती है, 97 टू 99% के बीच होती है। और जब ट्रांसफार्मर ने 99% अचीव कर लिया एफिशिएंसी को, तो आप समझ जाइए it becomes an ideal transformer, यह एक आदर्श ट्रांसफार्मर बन जाता है साथियों। तो सदैव याद रखना है, ट्रांसफार्मर की प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग आपस में चुंबकीय फ्लक्स के माध्यम से, चुंबकीय परिपथ के माध्यम से जुड़ी होती है। एक बहुत हाईलाइटेड क्वेश्चन है, आपके बीच चर्चा कर देता हूं। ये प्रश्न पूछ दिया जाता है कि प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच में कितने का फेज अंतर होता है। आप सदैव याद रखिएगा, प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच 180 डिग्री का फेज अंतर होता है। How much phase difference between primary and secondary winding of Single phase transformer. The correct answer is 180 degree. ठीक है, चलिए साथियों हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न को देखने से पहले जरा हम ये बात आपसे चर्चा कर लें। हमारी नई बैच जो है साथियों वो आपकी 26 जुलाई से आ रही है, जिसमें हम ट्रेड का टारगेट आपके बीच रखेंगे। साथ ही साथ आपको इलेक्ट्रीशियन वायरमैन ट्रेड के साथियों के लिए फाउंडेशन बैचेस भी हमारी स्टार्ट हो गई हैं। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में ये चलेंगी और ये क्लासेस आपकी 26 जुलाई से आरंभ हो रही है। साथ ही साथ Bihar state power holding corporation को ध्यान में रखते हुए जो जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी संभावित है या फिर यूपी आरवीयूएनएल में जो वैकेंसी आई है उन सारे के लिए भी हमारी कोर्सेस आपकी जेई के लिए एंड आल्सो एसएससी जेई के लिए, बोथ के लिए हमारी कोर्सेस ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों माध्यम में अवेलेबल हैं और सारी बैचेज 26 जुलाई से आनी है। चलिए साथियों अगला प्रश्न कह रहा है, यदि 230 वोल्ट डीसी सीरीज मोटर को, ठीक है, एसी सप्लाई से जोड़ दिया जाए, किससे जोड़ दिया जाए? एसी सप्लाई से जोड़ दिया जाए, ठीक है, 230 वोल्ट एसी सप्लाई से जोड़ दिया जाए, 230 वोल्ट का डीसी को 230 वोल्ट की एसी से जोड़ दिया जाए, 230 वोल्ट की एसी से जोड़ दिया जाए तो क्या होगा? देखिए होगा क्या, हमारी मोटर जो डीसी पे संचालित होती है उसको अचानक से जब आप एसी पे दे देते हैं तो इंसुलेशन की प्रॉब्लम जरूर वहां पे क्रिएट होती है और इंसुलेशन की प्रॉब्लम होने के कारण मोटर की दक्षता तो निश्चित रूप से कम हो जाती है और स्पार्क इग्निएट होने लगता है। यही तो सबसे बड़ी दिक्कत थी ना, जो हम डीसी जनरेटर का प्रयोग नहीं कर पाए। आखिर क्यों हमारी डीसी कमजोर पड़ गई? इसका मुख्य रीजन था कि डीसी जनरेटर के माध्यम से हम ज्यादा वोल्टेज डेवलप नहीं कर पा रहे थे, 650 वोल्ट तक ही हम डीसी से जनरेट कर पा रहे थे। हमेशा याद रखिएगा, डीसी जनरेटर के माध्यम से अधिकतम हम 650 वोल्ट जनरेट करते हैं, लेकिन एसी जनरेटर यानी आपका अल्टरनेटर है ना, अल्टरनेटर के माध्यम से साथियों हम क्या करते हैं, इस बात को यकीन मानिए, अल्टरनेटर के माध्यम से साहब हम 33 केवी तक, 33,000 वोल्ट तक, 33,000 वोल्ट तक वोल्टेज को हम डेवलप करते हैं। उसके बाद स्टेप अप करके इसको मेगा वोल्ट में, एमवीए में हम डेवलप कर लेते हैं। तो ये तो आपकी है प्रक्रिया। तो आखिर हमने डीसी से कम क्यों वोल्टेज जनरेट किया? इसके पीछे कारण यही था कि हमारी कम्यूटेटर जो एक मैकेनिकल रेक्टिफायर के रूप में काम करती है, जिसका मुख्य काम है जनरेटेड एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देना, तो वह कम्यूटेटर का हार्ड ड्रॉन कॉपर सेगमेंट किससे जुड़ा होता है? वो आपके वाइंडिंग से जुड़ा होता है। और वाइंडिंग के साथ वह डायरेक्टली टच में होने के कारण अगर आपने वोल्टेज ज्यादा डेवलप करने का प्रयास किया, हल्की सी स्क्रैच भी उस हार्ड ड्रॉन कॉपर के सेगमेंट में आती है तो डेफिनेटली आपकी स्पार्किंग होने लग जाएगी और फिर आपकी शॉर्ट सर्किट बढ़ जाएगी। परिणाम यह होगा कि आपकी मोटर जलकर राख हो जाएगी, इट बिकम्स कंप्लीटली स्पॉइल, यानी पूरी तरह से यह जलकर बर्बाद हो जाएगा। तो साथियों ये दिक्कतें थी हमारे साथ, जिसके वजह से हम बहुत ज्यादा जनरेशन डीसी में नहीं कर पाए, ये ड्रॉबैक था। और दूसरी बात थी कि ट्रांसफार्मर भी डीसी पे काम करता नहीं है, इस वजह से एसी टू मच पॉपुलर हो गया विथ रिस्पेक्ट टू डीसी। आइए साथियों अब यहां इस बात को समझते हैं कि 230 वोल्ट के डीसी पर चलने वाला डीसी मोटर, उसे अगर एसी 230 की सप्लाई दे देते हैं तो आप सदैव याद रखिएगा इसकी इफिशियंसी कम हो जाएगी, दक्षता कम हो जाएगी और स्पार्किंग होना शुरू हो जाएगी। और स्पार्किंग होने के साथ साथ धीरे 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 मोटर आपका क्या हो जाएगा, फंक्शन करना बंद कर देगा, धीरे धीरे बंद करेगा, एकाएक बंद नहीं करेगा। ठीक है, क्या होगा साथियों, एकाएक यह बंद नहीं करेगा। हमारा अगला प्रश्न देखिए क्या है, ये चार जुलाई, ये सॉरी साथियों, ये 4 नवंबर 2018 में सीबीटी जो हुआ था हमारे आईटीआई इलेक्ट्रीशियन के साथियों के लिए BSPHCL का एग्जाम, वहां का ये प्रश्न है। अगला प्रश्न है, विद्युत संयंत्र के अर्थशास्त्र में प्रयुक्त वार्षिक ब्याज चक्रवृद्धि विधि को किस और नाम से जानते हैं? Compound method, annual interest compound method का जो हम एनालिसिस करते हैं पावर प्लांट के इकोनॉमिक्स में, उसे किस नाम से जानते हैं? साथियों आप जानते हैं पावर प्लांट के निर्माण में करोड़ों रुपए का खर्च आता है, बहुत सारी एसेसरीज लगानी पड़ती है। आपने हाइडल प्लांट देखा होगा, थर्मल प्लांट देखा होगा, ये सारे जो हमारे प्लांट्स हैं जो मुख्य रूप से आज हमारी ऊर्जा की निर्भरता इसी पर है। अब हमने सोलर के क्षेत्र में बहुत अच्छा काम करना शुरू किया है, आने वाले समय में सोलर बहुत आगे निकलेगा, इसमें कोई संभावना नहीं है। लेकिन अभी भी हमारे देश का लगभग 59 टू 60% इलेक्ट्रिसिटी थर्मल पावर प्लांट से जनरेट होती है। साथियों एक बहुत बड़ा ये इसका यूनिट होता है और उसमें काफ़ी कॉस्ट आती है। आपको वेजेज है, वेतन है हमारे सीनियर जूनियर या फिर यूं समझिए तो इंजीनियर्स और बाकी वर्कर्स सभी के लिए आपका सैलरी सेगमेंट्स है, आपकी कॉस्टिंग है, कोयला है, बहुत सारे मेंटेनेंस के काम होते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर्स है, इसकी पूरी निर्माण प्रणाली है। तो ये सारी चीज़ों को जब हम देखते हैं तो उस आधार पर कितनी कॉस्टिंग आई, कितने का बजट आया, वो सब की एनालिसिस हो करके कितना खर्च पब्लिक तक पहुंचाने में इलेक्ट्रिसिटी हुई, फिर जाकर के हम कस्टमर्स को बिजली बेचते हैं और आप हम आप कस्टमर के रूप में, कंज्यूमर के रूप में विद्युत को खरीदते हैं, उसकी रेट निर्धारित होती है। साथियों ये सारा एनालिसिस किस मेथड से होता है? साल भर का जो इंटरेस्ट है एंड कंपाउंड इंटरेस्ट मेथड है उसको कंपाउंड करके, तो एनुअल इंटरेस्ट कंपाउंडेड मेथड। तो आप ध्यान रखिए इसको हम लोग सिंकिंग फंड विधि के माध्यम से भी जानते हैं। किस विधि के नाम से जानते हैं? सिंकिंग फंड विधि के माध्यम नाम से जानते हैं। और ये सिंकिंग फंड विधि में क्या होता है साथियों, किसी भी सामग्री के डेप्रिसिएशन का कैलकुलेशन, यानी आज हमने बाइक अगर एक लाख में खरीदा है तो छह महीने बाद ये बाइक एक लाख की नहीं होगी। आप अगर इसको रीसेल करते हैं, कोई भी व्यक्ति आपको एक लाख नहीं देगा, वो पचास हजार देगा, साठ हजार देगा, पैंसठ हजार देगा। तो एक लाख की अपेक्षा अगर पैंसठ हजार ही आपको मिल रहा है तो पैंतीस हजार आपका डेप्रिशिएट कर गया, वो बर्बाद हो गया, वो खपत में चला गया। That means जो हमारी डिटोरिएशन है, यानी वस्तु की मार्केट वैल्यू का कम होना, उस आधार पर हमको एनालिसिस करना है कि कितना इन्वेस्ट किया, कितनी मार्केट वैल्यू कम हो गई, ये सारी चीजों को देखते हुए हम ये कैलकुलेशन करते हैं। इसमें कुछ फंड को रिजर्व रखा जाता है। सिंकिंग फंड में क्या होता है, कुछ पैसे को हमने रिजर्व रख लिया कि इतना पैसा हमारा सेफ है, इतने में से हमको काम करवाना है, अगर फिर हमको दिक्कत हो गई, घट गया, तो हम यहां से उसमें लगाएंगे। ठीक, तो ये सिंकिंग फंड मेथड इसको नाम दिया गया है। और यह हमारे जीवन के लिए जो जरूरी एसेट होते हैं या फिर आपके प्लांट के लिए जो जरूरी एसेट होते हैं, उन एसेट को एग्जामिन करने के लिए, उस एसेट को ध्यान में रख करके तब यह निर्णय लिया जाता है। इसमें जमा की गई राशि को भविष्य में कर्ज चुकाने के लिए भी इस्तेमाल में लिया जाता है, इसलिए इसे ऋण शोधन विधि भी कहते हैं। याद रख लीजिएगा, सिंकिंग फंड विधि के नाम से जानते हैं। अगर ये नहीं दिया रहे तो आपको ऋण शोधन विधि, ऋण शोधन विधि यानी हम रिजर्व अमाउंट को रखा है, जब हमारा कर्ज मान लीजिए एक्सेस हो गया या बैलेंस में नहीं रहा, कर्ज को हम मिनिमाइज नहीं कर पाए, तो यहां से लेकर हम कर्ज को खत्म करते हैं, इसीलिए इसको ऋण शोधन विधि कहा जाता है। और इसका इंग्लिश है साथियों सिंकिंग फंड मेथड। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला हमारा जो प्रश्न है वह है वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव का उपयोग करने में, करने से उपकरण को निम्नलिखित में से कौन सा लाभ होगा? Which among of the following will the advantage for equipment using variable frequency drive? ये आपकी जो तस्वीर है, यहाँ F देख रहे हैं आप 60, ठीक है, मोड है, आपकी रन है, स्टॉप है, रीसेट है, अप एंड डाउन है, यहां पर नोब कनेक्टेड है। ये आपकी क्या है, VFD है, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव है। साथियों वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव के माध्यम से हम क्या करते हैं, उपकरण के रख रखाव के लागत में क्या आती है, कमी आ जाती है। ठीक है, इसका जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो आपकी कम हो जाती है। The right answer is option number D साथियों। ठीक है, उससे फायदा क्या होता है, इसके प्रयोग से ऊर्जा की भी क्या होती है, बचत होती है। ऊर्जा की बचत होती है। क्या होती है साथियों, ऊर्जा की बचत होती है, एनर्जी सेविंग होता है। और दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है, इसके प्रयोग से लाइन डिस्टरबेंस, उसके बाद मेंटेनेंस, ये सब भी क्या होता है, मिनिमम हो जाता है। लाइन डिस्टरबेंस कम हो जाएगा, मेंटेनेंस कॉस्ट कम हो जाएगा, ये सारी चीजें आपको बेनिफिट के रूप में प्राप्त होती है, ये ध्यान रखिएगा। तो हम आपके बीच पांच-पांच क्वेश्चन का डिस्कशन लेकर बीच-बीच में हम उपस्थित होते रहेंगे और ऐसे करके हम सारे बिहार के प्रश्न आपके कंप्लीटली डिस्कस कर देंगे साथियों, एकदम नहीं घबराना है। आप इन सारे प्रश्नों को जरूर अपनी कॉपी में भी नोट कर सकते हैं या इसके सॉल्यूशन को भी नोट कर सकते हैं। न्यूमेरिकल्स भी हैं, आपको एक आइडिया लगेगा, आपको जानकारी मिलेगी कि कहां-कहां किस-किस क्षेत्र से प्रश्न आते हैं। निश्चित रूप से आप देख रहे हैं ये हमारी ड्राइव से रिलेटेड प्रश्न है, स्पीड कंट्रोल, मेंटेनेंस, ये सारी चीजें इसके माध्यम से होती है। और तस्वीर देखने से तो हमें ये भी पक्का हो जाता है कि हाँ ऐसा ही ये ड्राइव रहता है। ये लेटेस्ट है साथियों, ये अभी के एकदम लेटेस्ट मॉडल है, हम इसी का प्रयोग करते हैं वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव के रूप में।
और हमारे ऑनलाइन हमसे जुड़ने के लिए या ऑफलाइन हमारी इंक्वायरी जिससे संपर्क करके आपको जानकारी कोर्सेज की मिलेगी, ये हम आप जाएंगे अपने मोबाइल में प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर में जाके टाइप करेंगे द प्लेटफॉर्म, फिर आप यहां से पुटअप करके इंस्टॉल करेंगे, देन वहां अपनी चॉइस के कोर्सेज को आप चूज करेंगे। अदरवाइज हम स्कैनर यहाँ पे क्यूआर कोड भी मैंने दे दिया ऐप का, स्क्रीन के साइड में हो चुका हूं। आप आसानी से अभी भी क्यूआर कोड के माध्यम से ऐप को स्क्रॉल, स्क्रॉल कर लेंगे और फिर आसानी से डाउनलोड करके हमारे कोर्सेज से हमसे जुड़ जाएंगे। साथियों, आपके उज्जवल भविष्य की कामना के साथ आज की क्लासेस से आपसे विदा लेता हूं। दूसरे वीडियो में फिर Bihar state power holding corporation के प्रीवियस क्वेश्चंस को लेकर आऊंगा। धन्यवाद।